हेलो नमस्कार दोस्तो आज का हमारा टोपिक है विंडो 11 ब्लैक एसकिन बूट लूप को कैसे ठीक करते हैं वो देखेंगे और प्लीज गया यदि आप लोग अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें चलिए सुरू क करते हैं आप जब विंडू 11 को अपडेट करते होंगे अपडेट होने के बाद आपके केस में भी ब्लैक स्कीन आता होगा यानि तो डेखेंगे इसको कैसे करते हैं वो देखेंगे इसको क्या केना जब आप सिस्टम करते होगे तो बुते बुक्सिन को Board में जाने के लिए उसके उपर आपको किलिक करके advanced mode की उपर आपको आजाना है, तो यहाँ पे इस तरह से आजाएंगे, यदि वो option नहीं आता है, तो आपको क्या करना है, कोई भी bootable pen drive आपको बना लेना है, यानि window 11 का bootable pen drive आपको बना लेना है, उसके थुरूँ आपको boot करके, दिखी जाएगा, इसके उपर आपको क्लिक करना है, क्लिक करने के बाद यह window open हो जाएगा, सबसे पहले आपको क्या करना है, startup repair, इसके उपर आपको क्लिक कर देना है, क्लिक करते हैं, इस तरह से repair होना शुरू हो जाएगा, जो भी starter का problem होगा, इसको automatic repair करके, इसको fix करना शुरू कर देगा, इसके बाद इस तरह से आपके case में भी window आ जाएगा, जो भी problem होगा, इसको fix कर देगा, इसके बाद आपको क्या करना है, shutdown के उपर क्लिक करके, आपको restart करके चेक कर लिजएगा, आपका problem solve हो जाएगा, यदि फिर भी problem solve नहीं होता है, तो आपको क्या करना, यहाँ पर advance option के उपर आपको क्लिक करके, यहाँ पर आजाना है, अब आपको क्या करना, यहाँ पर turbo suit के उपर आपको क्लिक करना है, इसके बाद यहाँ पर advance option के उपर आपको क्लिक कर देना है, क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप आ जाएंगे अब आपको क्या करना है यहाँ पर आपको क्लिक करना है क्लिक करने के बाद यह विंडो ओपन हो जाएगा इसके बाद आपको क्या करना है यहाँ पर रियस्टार्ट के उपर आपको क्लिक कर दिना है क्लिक करने के बाद यह से से मोड़िन में चला जाएगा वैसे ज्यादातर केस में एफ से इप से वन होता है तो आप चेक कर सकते हैं चलिए आप हम क्या करते हैं यहा पर बैक आ जहते हैं सेफ मोड में जाने के बाद भी आपका प्रॉप सॉल्व नहीं होता है तो आपको क्या किना यहाँ पर एक उप्षन देख जाएगा अनिस्टॉल अपडेट इसको उपड़ आपको किलिक करना है किलिक करने के बाद यह विंडो आ जाएगा यहाँ पर दो ओप्सन द करके उसके बाद system को रििए स्टार्ट करके आप चुरिए लिजेगा आपका problem सॉल हो जाएगा यद फिर भी problem नहीं होता तो आपको क्या करना यहाँ पे अध्वास मोड़ के आपको आजाना है अब आपको क्या करते यहाँ पर आपको धिजिए हुआ होगा यहां पर आपको दिख जाएगा तो आपको क्या करना यहां पर आपको सेलेट कर लेना है इसके बाद आपको क्या करना यहां पर नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है इसके बाद इस तरह से विंडो आजाएगा अब आप यहां पर देखेंगे तो यहां पर लोकल डिक झाल झाल रियस्टार होने के बाद यहाँ पर आपको लिखा हुआ आजाएगा सिस्टम रियस्टार कम्प्लीट सक्सेस्फूल इस तरह से लिखा हुआ आजाएगा अब आप क्या है यहाँ पर रियस्टार्ट को पर आपको क्लिक कर देना किलिक करते हैं इस तरह से यह restart होना शुरू हो जाएगा restart होने के बाद यहाँ पे भी लिखा हो आ जाएगा system restore complete successful आप आपको क्या करना है यहाँ पे close कर दिने है close करने के बाद आपका problem solve हो जाएगा आपके case में फिर भी problem solve नहीं होता है तो आपको क्या करना है वहाँ पे advanced mode पे आपको आना है चलिए मैं वहाँ पे आपको ले जाके दिखाता हूँ आपको आगे क्या करना है यहाने के बाद आपको क्या करना है यहाँ पे आपको टुर्बल सूट के उपर आपको किलिक करना है किलिक करने के बाद यहाँ पे आपको दिख जाएगा reset this PC इसके उपर आपको किलिक कर देना है किलिक करते हैं इस तरह से window open हो जाएगा यहाँ पे आपको 2 option दिखी जाएगा यहाँ पे आपको दिखेगा keep my file इस option में आपका जो भी file होगा यानि c-dive के अंदर जो भी file होगा उसको delete नहीं करेगा बांकि जो भी app होगा उसको delete कर देगा जो भी setting होगा उसको delete कर देगा यदि आप यह option select करेंगे तो यहाँ पे remove everything, यहाँ पे cdap के अंदर जो भी personal file होगा उसको भी delete कर देगा, जो भी app या जो भी setting होगा सब को delete कर देगा, तो यहाँ पर आप अपने हिसाब से कोई एक select कर लिजेगा, उसको पर आप click करके इसको reset करके check कर लिजेगा, आपका problem solve ह जाएगा, यहाँ प्र भी आपका problem solve होतर नहीं होता है, तो आपको क्या करना है, हैँआ यहाँ आने के बाद, हुपर रखोर्थ करना है, इसके बाद, यहाँ प्रिटको इसफिल कर्या हम और आपको क्लिक कर देंगा, और आपको क्या चैना, यहाँ आपको command यहाँ पे dir type करना है अब आपको यहाँ पे enter करते हैं यहाँ पे आपको इस तरह से सारा command open हो जाएगा यानि यह path open हो जाएगा इसके अंदर आप दिख जाएगा कौन कौन सा फोल्डर है अब आप यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे आपको दिख जाएगा program file window यहाँ पे दिख जाएगा यदि आपके case में यह सारा option नहीं दिख रहा है इसका मतलब आपके case में cdap के अंदर window install नहीं है किसी और drive के अंदर window install होगा यानि तो किसी और drive के अंदर यहाँ पे दिखेगा इसलिए आपको यह confirm कर लेने हैं आप जो drive select करें उस drive के अंदर यह file है या नह tap करने के बाद आपको space देना है इसके बाद आपको forward slash करना है इसके बाद यहाँ पर आपको tap कर देना है window इसके बाद forward slash इसके बाद यहाँ पर आपको tap कर देना है system 32 इसके बाद आपको forward slash इसके बाद आपको config इसके बाद यहाँ पर आपको enter कर देना है जैसा मैंने tap किया ह में backup 10 रखा है आप अपने किस में कुछ भी रख सकते हैं बैक अप 1,2,3,4 या कोई भी नाम आप रख सकते हैं इसके बाद आपको क्या करने इंटर कर दिने अब आपको क्या करने यहां पर टैप कर दिने इंटर करते हैं यहां से यह कमांड रन हो जाएगा रन होने के बाद यहां पर यह कोपी हो जाएगा अब आपको यहां पर टैप करने इंटर करते हैं यहां से यह कमांड आ जाएगा अब आपको यहां पर टैप करने इंटर करते हैं यहां से यह कमांड आ जाएगा अब आपक किजेगा इसके बाद यहाँ पर आपको इंटर करते हैं इस तरह से यहाँ पर आपको क्या करना यहाँ पर आपको क्लिक करते हैं इस तरह से आपका विंडो स्टार्ट होना शुरू हो जाएगा तो इस तरह से आपका विंडो स्टार्ट हो जाएगा आपको मैं 4-5 प्रोसेस बताया हूँ किसी एक प्रोसेस से इस एरर को आप फिक्स कर सकते हैं और प्लीज गये चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें शेयर करें थैंक यू